हे फ्रेंट्स तो आज के ट्विलर रियक्शन रिव्यू में बात करने वाले हैं हाँ एक हिसाब से रिव्यू वो भी बिना समोसा खाय क्योंकि मैं इस फिल्म के ट्विलर की इवेंड लॉंज में बिल्कुल भी नहीं गया हूँ यानि कि मैं अपने दिल की कर सकता हूँ जो चाहू वो इसके ट्विलर को देखने के बाद जो कि मैंने नहीं देखा है और हाँ मुझे पता है कि एक्टर कौन है दुरूफ सरजा मैंने उनकी कुछ फिल्में देख रकी है कुछ नहीं क्योंकि मुझे वो एक्टर उस लेवल पर बिल्कुल भी अपीलिंग नहीं लगते है लेकिन इस बार कोशिच की जारी है पैन इंडिया पे फिल्म को रिलीस क करने की जिसके लिए हिसाब से बहुती ज़ादा खर्चा किया गया है खास करके समोसा जैसे क्रिटिक्स के लिए तो उसमें इन्हें ये इतना बोलते ना ब्लॉग बस्टर क्यों लग रहा है क्यों नहीं चलिए पहले वो देखते हैं उसके बात करेंगे बाकी की बातचीत ये जेल का कपड़ा क्यों है मैं बता दूम मैं पहले ही माइन अपना खराब करके नहीं बैठाओं कि मैं इसके बार में बुराई ही करूँगा देखाओ केजिब जैसी वाइब आ रही है और उससे भी ज़्यादा डेंजरस ये है कि इस एन इंडियन इंडियन के लिए टैग लगाना बड़ता है प्रेसेंटेशन ग्रूप सर्जा एक्षेन प्रिंस बोलते होगे मैं पी मुंबई पाकिसान चल क्या रहा है क्ष्छुछुँप। एक्ष्छुछुफ्गुफुफ जब वीकर अपो यपलिवow झाल भंत हॉच क्या यह टीजर रही है पिर से वही हरकत इसको बोलना पड़ेगा पहली बात तो मैं इसके टीजर से बिलकुल भी रिलेट नहीं कर पाया हूं मुझे यह फिल्म साउथ की बागी जैसी लग रही है घर उससे जादा तो कुछ बोलने ऐसा है नहीं क्योंकि जैसी कि मैंने कहा ट्रेलर की प्रेजेंटेशन मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं आई है पूरे के पूरे ट्रेलर को बीजियम से उठाने की कोशिश की गई है कोशिश इसलिए कहूँगा क्योंकि कई सारे एक्शन सीन्से वो दिखाया जाने चाहिए सप्राइस की दौर पर यहां पर बस ऐसी फेक कर मारे जा रहे है मुपर टीजर के नाम पर ऐसा बोलकर को तो फिर जब ट्रेलर निकल कर आएगा तब मुझे लगता है जादा बात करना ठीक होगा लेकिन फिर भी अच्छी वाइप तो नहीं आई है बहुत सारे लूप होल्स है जिस पर अब मुझे लगता है आप मुझे अपनी राय लिक कर बताएगा कमेंड में कि आपको इस का ये टीजर पसंद भी आया है या नहीं क्योंकि सिंपल यह वक्त है इस रियक्शन वीडियो को ही पर खतम करने का पाकि मैं हूँ अजीज मुवी स्टॉक चैनल लाइक शेयर और सब्सक्राइब मिलूगा जल्दी दूसी किसी वीडियो में तिल देन बाई